Tendon में चोट एक ठोस फाइबर होता है जो मांसपेशियों को हड्डियों से जोड़ता है। Tendon में चोट एकदम से लगती है, लेकिन आमतौर पर काफी लंबे समय से Tendon को पहुंच रहे नुकसान से भी Tendon में चोट लग सकती है।
तो ये हमारे पास जम्मू कश्मीर से आए थे आज से तीन दिन पहले। तब इनके बहुत सारे कन्फ्यूजन थे कि सर मेरा एक साल हो गया है, मेरी उंगलियां जाम हो गई हैं, उंगलियां मुड़ती नहीं हैं, उंगलियां सीधी भी नहीं होती हैं, अंगूठा ऐसे रहता है, सीधा नहीं होता, यहाँ पर ऑपरेशन हो गया है, एक यहाँ पे लग गया है धाग और उंगलियां मेरे को प्लास्टर लग गया था, सर क्या मैं ठीक हो सकता हूँ क्या? तो इनसे पूछते हैं इनको चोट कैसे लगी थी, क्या ट्रीटमेंट चल रहा था, इनको जयपुर आके क्या फ़ायदा हुआ, आज इनको तीन दिन बाद हम छुट्टी कर रहे हैं और इनको कितना फ़ायदा हो गया। ज़रा मूवमेंट करके दिखाओ अपना ज़रा, ठीक है। अंगूठा भी ये पहले था क्या इतना?
इतना नहीं सर, पक्का।
पक्का है ना? ठीक है। अब अपनी स्टोरी बताओ कैसे चोट, बस बस इसको मत हिलाओ ज़्यादा। ये, ये अब हाँ पूरा अच्छे से बताओ कैसे चोट लगी थी, क्या है
मिश, मिशी, मशीन से कट गई थी सर। मशीन कट गई थी बीच से।
आप बताओ। चलो हाँ,
कटर से कट गया सर, ये श्रीनगर में काम कर रहा था। हाँ हाँ, ज, जम्मू कश्मीर में, और इसको कटर लगी ऐसे तो ऐसे नसें काट दी यहाँ से।
श्रीनगर में कहाँ पर, कौन से एरिया से हो? हम्म हम्म
तो आप इसको फिर हमने श्रीनगर में इसकी इलाज की, लगभग एक महीना वहाँ दाखिल रहा।
हम्म हम्म हम्म
तो फिर ये इसकी ये नसें, ये आंगल ऐसे वापस नहीं आती थी।
हम्म
फिर हमें हमने यूट्यूब पे आपको देखा सर, फिर हम यहाँ पहुँचे तो आप तीन दिन हुआ है, आप इसको फ़र्क हो गया सर, बहुत फ़र्क पड़ गया है।
हम्म हम्म हम्म। तो आपको डर नहीं लगा जम्मू कश्मीर से जयपुर इतनी दूर आना है, वहाँ कितना अलग है, यहाँ पे वहाँ ठंडा है, यहाँ पे गर्मी रहेगी, क्या यहाँ पे कोई दिक्कत हुई आपको जयपुर में?
नहीं सर, नहीं नहीं, हमें कुछ नहीं, हमारी बहुत अच्छी इज्जत हुई है सर, हमने सब कुछ देखा, बहुत अच्छे लोग हैं यहाँ के।
हम्म
तो सर इसका जो हम हमने ऐसे यूट्यूब पे देखे, आप हाथ जो होते हैं वो अलग से होते हैं, वो भी आप जोड़ के ठीक कर लेते हैं।
हम्म हम्म
तो हमने उसी पे यकीन किया।
हम्म हम्म हम्म
आपने बोला मैं भगवान नहीं हूँ, मैं इंसान हूँ, मैं कोशिश करूँगा अपनी तरफ से, ठीक करने वाला भगवान है।
हम्म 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 हम्म।
हाँ, तो आप, आप बहुत फ़र्क पड़ गया सर इसको।
सही है, बहुत अच्छी बात है। तो आपने जैसा सोचा था यूट्यूब पर हम बिल्कुल वैसे ही दिखाई दिए, उससे बेकार थे?
<laughs> ऐसा ही हुआ सर, ऐसा।
पक्का है? तो खुश है हमसे मिलके या दुखी हमसे?
पक्का। खुश खुश है खुश सर, पक्का खुश।
पक्का? ठीक है। कितने दिन की दवाइयाँ दी हमने आपको?
ठीक। पाँच दिन की दवाई है।
और कोई भी अस्पताल में हमने कोई काम करने के लिए रोका तुम्हें?
उन्होंने कोई काम करने के लिए नहीं दुआ, कोई दर्द नहीं।
ऑपरेशन में दर्द हुआ होगा? कोई दर्द नहीं हुआ? अभी तो गिर गया था। <laughs> ठीक है, तुम बताओ बच्चा, तुम बहुत घूमते रहते थे, तुम खुश हो बहुत?
ठीक है सर, आपका खुश है बहुत अच्छा सर।
हाँ, सबसे ज़्यादा सुंदर लड़का यही है इन सब में।
आपको सब जितना भी कोई पेशेंट आना चाहिए इसी डॉक्टर सर के पास आना चाहिए, बहुत अच्छा ऑपरेशन करता है।
ठीक है। हाँ हाँ।
अस्पताल बेस का यहाँ एक कमरा है, वहाँ अस्पताल है, बहुत अच्छे पेशेंट आते हैं।
हम्म
हर हर जगह के बाजू का, सिर का, कोई भी उस काम चलता है अच्छी तरीके से सर।
हम्म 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 हम्म,
बहुत इस डॉक्टर साहब को मुबारक देना चाहिए सर।
सर जो हमारे हिसाब से जो काम हुआ है ना सर, जहाँ कहीं भी होते हैं लोग तो ऐसे उनको कोई फ़ायदा नहीं है वहाँ बैठने का, वहाँ इलाज करने के आपके पास आना चाहिए, इलाज अच्छी तरह से होती है।
हाँ हाँ। हम्म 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 हम्म। अपना एड्रेस बता दो अपने लेवल पे, कहाँ पर हो, कोई आपसे पूछना चाहे तो।
हम हम जम्मू कश्मीर रजौरी गांव कलर पड़ता है सर, डिस्ट्रिक्ट हमारी रजौरी पड़ती है।
ठीक है, अपनी लैंग्वेज में उनको बता दो ज़रा कैसे हैं हम लोग।
हाँ जे जिस किसी ने आना हुआ मारो किसी गुजर बकरवाल कोई भी बंदो या नहीं गुजर बकरवाल गोजरी में कहूँ है मारो यो भाई को हाथ कपण हो तो ठीक हो गयो, तो आ सके किसी इंसान ने भी कोई ऐसी तकलीफ हो जा, आंगल कट जा, कोई भी रगेंगी कोई ऐसी कैसी तकलीफ है तो ठीक हो जाए।
हम्म। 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 ठीक है जी। तो इनके द्वारा मैं बताना चाहता हूँ, इनकी जितनी भी नसें थी वो टूट चुकी थी, चिपक चुकी थी, जिसके कारण उंगलियाँ नहीं मुड़ती थी। जब उनको देखा गया तो काफ़ी गैप हो गया था। अब गैप करके हम पाँव से नसें लेते हैं या कहीं और से लेते हैं, हमने कहीं से नसें नहीं ली, यहीं की नसें यहीं पे ट्रांसफ़र करी, जिससे उनका स्ट्रॉन्ग धागे से रिपेयर किया, जिससे हम इनका मूवमेंट करा रहे हैं। यूजुअली हम इस लोगों को प्लास्टर देते हैं, जो हमने इनको प्लास्टर दे रखा है तीन से छः हफ्ते तक का, उसी के साथ मूवमेंट करने के लिए बोल रखा है और दवाई पाँच दिन की दी है। हाथ को ऊपर रखना है और डायरेक्टली तीन हफ्ते या छः हफ्ते बाद बुलाएंगे और उसके बाद इनके सारे टांके फ्री कर देंगे और उसके बाद इनको कोई ए, काम करने के लिए रोक नहीं है, जो मर्जी करें। अगर ये अच्छे एक्सरसाइज करें तो अच्छा ठीक हो जाएंगे।